हाँ sir, good morning everyone. I welcome you all to Let's Crack UPSC CSE. So let's discuss about today's topic. आज के जो टॉपिक्स हैं जो हम लोग डिस्कस करेंगे कौन कौन से हैं, एक यूनिक टॉपिक है और एक एग्जांपल भी है और मेंस क्वेश्चन भी आज आपका इसी पर बेस्ड है, एनिमल एनिमल कन्फ्लिक्ट के बारे में। So we will discuss about it, animal animal conflict, Indus valley civilization पे जो एक, एक नई आपकी रिसर्च आई है वो डिस्कस करेंगे। इकोनॉमी का जो एक <clears throat> क्वार्टरली रिव्यू आपका हुआ है जिसमें सरकार ने बताया, जो डेटा आपका आया, डेटा में इस चीज़ को कहा गया कि जो कॉन्ट्रैक्शन अराउंड सेवन, मतलब जो पहले ट्वेंटी थ्री परसेंट के ऊपर था वो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट है। जो फर्स्ट क्वार्टर में से कंपेयर करो तो ये थर्ड क्वार्टर है उसमें कंपेरेटिवली इंप्रूवमेंट हुआ है और हम वी शेप्ड रिकवरी की तरफ जा रहे हैं। तो हम लोग दो दिन से पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं। फर्दर आज, आज भी कुछ पॉइंट्स हैं, एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं, तो ये सब आपके ओवरऑल जो अंडरस्टैंडिंग है इकोनॉमी के इन इश्यूज से रिलेटेड वो इन्हेंस करेगा, ठीक है। उसके बाद चेन्नई सालेम हाईवे के ऊपर जो ऑनरेबल कोर्ट का जजमेंट आया है, तो ये टॉपिक आपका इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड, पॉलिटी से रिलेटेड, रोल ऑफ जुडिशरी से रिलेटेड, जीएस पेपर टू थ्री दोनों में आ सकता है। मैल नरिशमेंट के ऊपर एक आर्टिकल आया है, कुछ छोटी न्यूज़ और भी हैं क्वाड और इस तरह की। और आखिर में आपका मेंस का क्वेश्चन है। This session is presented by me, my name is Saurabh Pandey. अगर आप ias एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, Unacademy से जुड़ सकते हैं। खासतौर से अभी जो मेरे द्वारा एक नया बैच शुरू होने जा रहा है वो एग्रीकल्चर के ऑप्शनल का है, ठीक है। सो इसको आपको मिस नहीं करना है। एग्रीकल्चर ऑप्शनल का आपका ये बैच आपका शुरू होने जा रहा है, सो इसको भी आपको थोड़ा एम्फसाइज करना है एग्रीकल्चर ऑप्शनल से रिलेटेड, क्योंकि एक बार अगर आपका ऑप्शनल पूरा हो जाता है तो एक बहुत बड़ा एडवांटेज आपके लिए होगा। सो एग्रीकल्चर ऑप्शनल है। इसके अलावा General Studies के जितने भी पेपर्स आपको आ, पढ़ने होते हैं, जितने भी सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने होते हैं, सो उनकी भी डिफरेंट जो एजुकेटर्स हैं उनके द्वारा क्लास कंडक्ट होती है। मेरे द्वारा current affairs है और कमिंग टाइम पे जो है आईआर और साइंस एंड टेक्नोलॉजी का है। अभी ये लॉन्च नहीं होगा, मे बी जनवरी के बाद से ये आपके आईआर साइंस एंड टेक्नोलॉजी के कोर्सेस आपके लॉन्च होंगे। पहले एग्रीकल्चर ऑप्शनल आपका कंप्लीट किया जाएगा, उसके बाद वो लॉन्च होगा। Current affairs का कोर्स आपका हर महीने आता है, तो इसमें एक आपका the Hindu तो कवर है ही, साथ में दूसरे सभी सोर्सेज जितने भी हैं वो सब कवर होंगे। सो आप Unacademy का Subscription आपको लेना है, प्लस ले सकते हो, आइकॉनिक ले सकते हो, और आप ऑप्शनल का सेपरेट ले सकते हो। One year, two year, three year, three years का आप Subscription ले सकते हैं। You have to use the code S P live. जैसे ही आप इस कोड का इस्तेमाल करेंगे, द अमाउंट है, the amount will reduce by ten percent. दूसरा, Unacademy में जाके आपको फ्री स्पेशल क्लासेस करनी है, है ना। सो उसके लिए भी आप जब भी स्पेशल क्लास करने जाओगे तो वहाँ पे you have to use this code S P L I V. So जो क्लास है वो फ्री है, वो आपकी ओपन हो जाएगी, ठीक है। कोई भी अगर आप स्पेशल क्लास करते हो, मेरी भी जो स्पेशल क्लासेस हैं, कल एक हुई थी, आज नाइन थर्टी पे है, आ, कल भी फिर आपकी नाइन थर्टी पी एम को होगी, और उसके बाद फिर जी एस सीरीज़ की क्लासेस आपकी चलेंगी कंटिन्यूसली वन आवर, ठीक है, नाइन थर्टी पी एम को ही। इस सेशन का पीडीएफ आप daily dose with S dot Pandey Telegram channel से डाउनलोड कर सकते हो। Unacademy dot com slash at the rate S P live में आप मुझे फॉलो कर सकते हो, तो जो भी मेरी स्पेशल क्लास है ये सब के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी। पहला टॉपिक देखते हैं, आ, इस सेशन का जो पीडीएफ आप daily dose with S dot Pandey और एसपी current affairs करके एक Telegram Channel है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, एसपी current affairs. सो ये है, आपको ये ध्यान में रखना है। अब यहाँ पे आ, पहला टॉपिक देखते हैं, cattle buffalo meat residue found in Indus valley, मतलब इंडस वैली सिविलाइजेशन में। तो यहाँ पे प्रीलिम्स बेस्ड प्रश्न आपके लिए बन सकता है कि identify the correct statement about Indus valley civilization, ठीक है। और जो स्टेटमेंट है उसमें एक ये लाइन लिखी हो सकती है, सो वो बस आपको इतना सा आइडिया होना चाहिए क्योंकि नई रिसर्च है, बुक में अभी फ़िलहाल ये सब आने में टाइम लग जाएगा, फिर उस पर डिबेट भी होगी कितना सही है क्या गलत है। बट यहाँ पे जो नई स्टडी आई है और पब्लिश भी की गई है उसमें कहा गया है कि कैटल और बफेलो जो मीट है वो आ, जो सेरेमिक सेरेमिक वेसल्स हैं, ठीक है, सेरेमिक जो वेसल्स हैं, मतलब जो आ, वो बर्तन इस्तेमाल करते थे आ, वो उनको मिले हैं लगभग चार हज़ार फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ईयर्स के। उनमें आ, ऐसा ऑयल और इस टाइप का कंटेंट पाया गया है आ, जो कि रिफ्लेक्ट करता है कि ये कैटल या फिर बफेलो के आ, मतलब एनिमल प्रोडक्ट है जो कि उस वेसल्स में है। तो उसका कहने का सिर्फ मतलब ये है कि पहले के समय में ये इंडस वैली सिविलाइजेशन में जो लोग थे वो इन, इनको कंज्यूम करते थे, एनिमल बफेलो मीट को ये कंज्यूम करते थे। सो ये आपको फाउंड भी हुआ है हरियाणा और उत्तर प्रदेश में लगभग 50 से 60 परसेंट जो डोमेस्टिक एनिमल्स बोन्स फाउंड की गई हैं वो ज़्यादातर कैटल और बफेलो के कैटेगरी में ही है। जो high proportion of cattle bones जो मिली है इसका मतलब ये है कि बीफ कंजम्पशन इंडस पॉपुलेशन के समय देखने को मिला था। कंजम्पशन ऑफ मटन लैम्ब ये सब आपको इसका सबका कंजम्पशन हो, आपको देखने को मिला मतलब होता था। दूसरा पॉइंट आपको याद रखना है कि ये कैसे पता चला, बिकॉज ऑफ द लिपिड, ठीक है, लिपिड आपका है जैसे फैट और लिपिड है, तो लिपिड कंटेंट उस वेसल्स में प्रेजेंट आपके थे और अक्रॉस द वर्ल्ड ये ऐसे जो लिपिड कंटेंट है इनको आइडेंटिफाई किया जाता है। और ये जो लिपिड कंटेंट के बेसिस पर आ, क्योंकि काफ़ी समय तक ये डिग्रेड नहीं होता है, प्रेजेंट रहता है, हज़ारों साल तक प्रेजेंट रहता है, तो इस वजह से इसकी स्टडी के बेसिस पर आइडिया लग सकता है कि ये किस एनिमल का है, आ, है ना, और दूसरे जो कंक्लूजन है वो आपके किए जा सकते हैं। तो अभी जो ये लिपिड कंटेंट सेरेमिक वेसल्स में मिला है वो कहा गया कि पहली चीज़ तो ये इंडस वैली सिविलाइजेशन के टाइम पे जो लोग रहते थे वो ये कैटल्स और इनको इनका जो मीट है और ये सब कंज्यूम करते थे, ये सामने आपका रखा गया। नेक्स्ट देखते हैं, too many cattle robbing rhinos nutrition in mini Kaziranga. देखो मिनी काजीरंगा जो है आप ये भी देख रहे हो, या ध्यान रखो, असम में एक wild life sanctuary Pobitora Pobitora wild life sanctuary है। तो पहला तो आपको ज्योग्राफी का एक क्लियर हो गया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में, पोबिटोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो आपको ये याद रखना है ज्योग्राफी का कि Pobitora wild life sanctuary located कहाँ है, आसाम में, और यहाँ भी राइनोसोरस आपके प्रेजेंट है। तो ये प्रीलिम्स का एक फैक्ट आपके लिए हो जाता है कि पोबिटोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ है। दूसरा है कि हमने बहुत बार पढ़ाई की है related with human animal conflict, मतलब जो भी आपके हैबिटेशन है उस हैबिटेशन का कंटिन्यूस बेसिस पर लॉस हुआ है, ह्यूमन सेटलमेंट लगातार बढ़ता जा रहा है, एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ या एग्रीकल्चर जो लैंड है वो एक्सपेंड होती जा रही है। इस वजह से क्या है कि फॉरेस्ट का क्लियरेंस, डिफॉरेस्टेशन, हैबिटेट का फ्रेगमेंटेशन, ये सब चीज़ें हो रही हैं। ह्यूमंस एनिमल्स के हैबिटेशन तक रीच कर रहे हैं और इस वजह से ह्यूमन एनिमल कन्फ्लिक्ट हो रहा है। अब इसे ये भी समझना है कि ये जो हैबिटेट हैबिटेट में चेंजेस हैं इस वजह से एनिमल एनिमल का कन्फ्लिक्ट भी बढ़ रहा है, ठीक है। अभी जैसे हो क्या रहा है, ह्यूमन सेटलमेंट आपका आया, ह्यूमन सेटल जो ह्यूमन सेटलमेंट आपके आसपास गांव इलाके में रहते हैं वो बहुत सारे कैटल्स को रियर करते हैं और लैंड आपकी है नहीं, तो जो ग्रासेस है वो थोड़ा फॉरेस्ट एरिया में है, तो जितने भी कैटल्स हैं ये जैसे पॉबिटोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में जो खुले इलाका है वहाँ की ग्रासेस जाके कंज्यूम करते हैं। दस हज़ार के आसपास आपके आ, आपके सपोज करो कैटल्स हो गए और एक सौ एक सौ दो राइनोसोरस हो गए। अब ये दोनों का फूड एक सा ही है, ठीक है। अब ये इतने सारे हैं, दस हज़ार है, ये सौ हैं, सो इनके लिए कुछ नहीं बचता है। तो इस वजह से ये जो mini Kaziranga, Pobitora wildlife sanctuary, इसको मिनी काजीरंगा नाम भी दिया जाता है। तो आसाम में लोकेटेड है पॉबिटोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और इसे मिनी काजीरंगा बोला जाता है। और आप ये बता सकते हो कि ये एक एनिमल एनिमल कंफ्लिक्ट के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है। दस हज़ार कैटल्स और सौ राइनोसोरस, तो ये सभी खा लेंगे, आ, ये कुछ बचेगा ही नहीं इनके लिए। तो ये फिर एक न्यूट्रिशनल इशू भी आपका फेस करेंगे। तो यहाँ पे इसीलिए कहा गया है too many cattle robbing rhinos of nutrition in mini Kaziranga. तो ये कई जगहों पे आप इस इसको एग्जाम्पल के रूप में भी हाईलाइट कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है, ये है आपका मैल न्यूट्रिशन के ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट जो टॉपिक है this is related with malnutrition, इसको भी ध्यान देना है, it is related with malnutrition. इस पर हमने बहुत डिस्कस किया है। तो ये आपका जीएस पेपर टू, जीएस पेपर थ्री दोनों में ही प्रश्न आ सकता है, कई जगहों पे आप आर्गुमेंट के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे जब आप when you talk about malnutrition है ना, तो हमारा जो शरीर है उस शरीर, उस बॉडी को उसको सर्वाइव करने के लिए ये ज़रूरी है कि हमें जो रिक्वायर्ड न्यूट्रिएंट्स हैं वो मिलें, और वो न्यूट्रिएंट्स विटामिन, मिनरल्स किसी भी के आ, किसी के भी फॉर्म में हो सकता है, क्योंकि बॉडी के ग्रोथ के लिए ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो बहुत ज़रूरी है। कई बार ये जो बॉडी है उसमें न्यूट्रिएंट्स के अमाउंट बहुत अधिक हो जाए, ठीक है, आप बहुत ज़्यादा जितना ज़रूरत है उससे ज़्यादा कंजम्पशन कर रहे हो, सो ये ये एक केस हो जाएगा ओवर न्यूट्रिशन का। और कई बार क्या है कि जो न्यूट्रिशन आपको चाहिए वो न्यूट्रिशन बहुत ही कम आपको मिल रहा है इन कंपेरिजन, वो आपका अंडर न्यूट्रिशन हो जाएगा। इंडिया में जो प्रॉब्लम है मतलब दोनों तरीके की है, लेकिन अंडर न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम ज़्यादा है और उसके लिए बहुत से स्टेप्स जो है वो लिए गए हैं। आप अगर देखो कि अगर हमारे देश में जो लोग रह रहे हैं अगर उन्हें proper nutrition, if they are not getting proper nutrition, what will happen कि उनका जो फिजिकल और मेंटल ग्रोथ प्रॉपरली नहीं हो पाएगा and they will not be able to contribute in the growth and development of the country. Country के विकास में वो एक रोल नहीं प्ले कर पाएंगे, even if they are able to survive. पहली चीज़ तो यह है कि अगर उन्हें न्यूट्रिशन मिल रहा है, नहीं मिल रहा है <coughs> तो they will not be able to survive. जो बच्चे हैं वो भी सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। सपोज करो मदर है, अगर उनको ही प्रॉपरली न्यूट्रिशंस नहीं मिल रहा है तो जो बच्चा जन्म लेगा वो प्रॉपर उसका ग्रोथ नहीं हुआ रहेगा। फिर उसके बाद अगर जन्म लेने के बाद उसको न्यूट्रिशंस नहीं मिल रहा है तो उसका प्रॉपर फिजिकल मेंटल ग्रोथ नहीं होगा, फाइव ईयर्स के के बाद हो सकता है वो सर्वाइव ना करे, ये सब पॉसिबिलिटी है। और अगर सर्वाइव भी करता है तो क्योंकि फिजिकल मेंटल ग्रोथ प्रॉपर नहीं है तो वो फिर अपने आ, क्योंकि इतना फिजिकल मेंटल ग्रोथ आपका नहीं हुआ तो कंट्री में भी इतना कंट्रीब्यूशन नहीं कर पाएंगे। सो, ये एक ज़रूरी है, है ना। सो, ऐसे सिचुएशन को टैकल करने के लिए ज़रूरी क्या है कि हम इस मैल न्यूट्रिशन के प्रॉब्लम को दूर करने के लिए एक मल्टी प्रॉन्ग्ड स्ट्रेटजी को अपनाएं। और इस मल्टी प्रॉन्ग्ड स्ट्रेटजी को अपनाने के लिए बहुत से स्टेप्स सरकार को और समाज को लेना है। और सरकार ने इसी कंटेक्स्ट में पोषण अभियान भी लॉन्च किया था जो कि एक लेवल तक आपका सक्सेसफुल हुआ है, ऐसा इसमें हाईलाइट आपका किया गया, ठीक है। सो यहाँ पे कहा जा कहा गया कि जो मैल नरिश चिल्ड्रंस हैं वो उनका फिजिकल मेंटल ग्रोथ नहीं हो पाता है। 2017 का जो डेटा अगर आप देखोगे तो sixty eight percent of one point zero four million death of childrens under five years was attribute attributable to malnutrition. तो ये फैक्ट आप हमेशा नोट कर सकते हो, कई जगह पे आप इस्तेमाल कर सकते हो कि जो इतनी डेथ हुई है उसमें मैल न्यूट्रिशन एक बड़ा फैक्टर है। Half of all childrens under five years in the country were found to be stunted है और आप कह सकते हो वेस्टेड है, मतलब उनका जो बॉडी वेट है हाइट के अकॉर्डिंग या जो लंबाई होनी चाहिए वो वो आपकी बहुत कम है, मतलब थिन भी है और हाइट भी नहीं बढ़ी, टू शॉर्ट, स्टंटेड और वेस्टेड शब्द आपको इस्तेमाल करना है। इसके अलावा ये आपकी स्कीम आपकी लॉन्च की गई होलिस्टिक न्यूट्रिशन के लिए पोषण अभियान 2018 में, और यहाँ पे जो ये पोषण अभियान 2018 में लॉन्च की गई है, इसका एम भी मेनली यही था कि जो मैल न्यूट्रिशन जैसी प्रॉब्लम है उसको एक मल्टी प्रॉन्ग स्ट्रेटजी को अपनाते हुए दूर किया जाए। सो कोविड नाइनटीन एक और चैलेंज लेके आ रहा है। कोविड नाइनटीन का चैलेंज सबसे बड़ा ये है कि लोग जो है वो गरीबी की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। जो लोग हैं वो लोग आपकी गरीबी की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। गरीबी की तरफ मतलब उनका सोर्स ऑफ लाइवलीहुड जा रहा है, उनके पास पैसे नहीं है, खाने को नहीं है। इस वजह से क्या है कि मैल न्यूट्रिशन की जो प्रॉब्लम है वो और ज़्यादा इन्हेंस हो रही है। फूड सिक्योरिटी, फूड का एक्सेसिबिलिटी, अफोर्डेबिलिटी, अवेलेबिलिटी आपकी अफेक्ट हो रहा है लोगों को। लोग अगर उसको अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, प्रॉपर फूड नहीं कंज्यूम कर रहे हैं, तो उनको न्यूट्रिशनल डेफिसिट होगा और वो मैल न्यूट्रिशन जो है उनको फेस करना पड़ेगा। तो ये एक एंगल आपका देखने को मिलता है। दूसरा कहा गया कि ये तो पॉइंट है ही, दूसरा कहा गया कि बिकॉज ऑफ द पेंडेमिक जो एसेंशियल सर्विसेज का सप्लाई था, जैसे बहुत सारी ऐसे centres, anganwadi centre, mid day meal आपका, जैसे अभी स्कूल्स बंद है, मिड डे मील के थ्रू जो बच्चों को कुछ फूड मिल जाता था वो नहीं प्रॉपर हो पा रहा था, या आंगनवाड़ी सेंटर्स प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं कर रहे थे। तो ये जो पेंडेमिक है, इस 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 पेंडेमिक की वजह से जो essential services related with supply of nutrients जो एक बड़ा रोल प्ले कर रहे थे वो भी नहीं कर पा रहे हैं, आ, क्योंकि जिस एफिशिएंट वे में काम पहले पहले तो बंद थे, लॉकडाउन की वजह से वो बंद थे, अब भी जब काम हो रहा है तो वो इतना एफिशिएंट काम नहीं हो रहा। तो यहाँ पे जो न्यूट्रिएंट्स की अवेलेबल, मतलब जो न्यूट्रिएंट सप्लाई करना चाहिए जैसे बच्चों को, प्रेग्नेंट वुमेन को, वो भी आपका अफेक्ट हुआ है because of the because of the pandemic. ये ये एक एंगल आपको ध्यान में रखना है। दूसरा यहाँ पे ये जरूरी ये है कि India need to ensure coverage of every single children mother along with 12 month Poshan Maah, twenty fifty two weeks of breast feeding week, three sixty five days of take home ration. ये सब पॉइंट्स हाईलाइट भी आपके किए गए हैं पोषण अभियान के अंदर, है ना। पोषण माह सेलिब्रेट किया जाएगा, fifty two week of breast feeding को प्रमोट किया जाएगा, ब्रेस्ट फीडिंग वीक्स, है ना, fifty two weeks of breast feeding week, three sixty five day days आपके मतलब पूरे साल आप टेक होम राशन प्रोवाइड किया जाए जैसे जो बच्चे हैं उनको। इनको यहाँ पे अगर देखा जाए to preserve nutritional security in vulnerable communities, particularly women, childrens in slum areas, migrants. तो ऐसे जो एक वनरेबल पॉपुलेशन जैसे जो स्लम एरिया में रहते हैं, जो माइग्रेंट्स हैं, जो ट्राइबल एरियाज में आपके रहते हैं, जहाँ पे ऐसे डिस्ट्रिक्ट जहाँ पे मैल न्यूट्रिशन की ज़्यादा केसेस देखने को मिल रहा है, तो वहाँ भी आपका जो एक एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि जो न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी है वो न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी आपकी प्रोवाइड किया जाए। तो ये एक एंगल आपको ध्यान में रखना। दूसरा, जो इकोनॉमिक इनसिक्योरिटीज़ है often force girl into early marriage, early motherhood, discontinue their schooling, reduce institutional delivery, cut access to micronutrient supplement, nutritional food which largely tend to be perishable, all of which may worsen malnutrition. तो यहाँ पे जो आ, एक जो एक बहुत बड़ा आ, एक एंगल जो आ, देखने को मिल रहा है कि बिकॉज ऑफ द पैंडमिक, है ना, बिकॉज ऑफ द पैंडमिक जो एक इकोनॉमिक सिक्योरिटी हुआ करती थी वो आपका इम्पैक्ट हुआ है। मतलब परिवार है और वो परिवार कुछ काम करता था, कुछ अर्निंग हो जाती थी, तो उसमें वो उनका लाइवलीहुड चलता था, अच्छा खाने को भी ले लेते थे, ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलती थी। लेकिन because of the pandemic loss of job, economic activities बंद हुई हैं, इस वजह से क्या है इकोनॉमिक इनसिक्योरिटीज़ आई हैं। जो गर्ल चाइल्ड है उसकी अर्ली मैरिज कराई जा रही है, ठीक है, कि आ, कि वो एक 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 जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो परिवार सोचता है कि चलो ये इसको फुलफिल अभी कर लिया जाए। तो ये जो इकोनॉमिक इनसिक्योरिटी है बिकॉज ऑफ दैट आपका अर्ली मैरिज होगी तो अर्ली मदरहुड होगी और जो स्कूल है उनका बंद हो जाएगा, ठीक है। सो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी भी कम आपकी हो जाएगी, तो जो बच्चा है उसको जो बच्चा है उसको आप कह सकते हो मोर्टेलिटी रेट भी हायर हो सकता है, साथ में इन्फेंट जो मोर्टेलिटी रेट है, साथ में जो न्यूट्रिएंट सप्लाई आपको होना चाहिए वो भी प्रॉपर नहीं हो सकता। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे कि ये जो पूरा का पूरा पैंडमिक है ये वुमेन को भी ओवरऑल अगर आप देखोगे वुमेन पे भी एक बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट डाला है। इस तरीके के जो की पॉइंट्स है वो आपको माइंड में रखना अगर इम्पैक्ट पूछता है पैंडमिक का या मैल न्यूट्रिशन का जो प्रॉब्लम है वो और क्यों इन्हेंस हो रही है, उसमें आप ये हाईलाइट कर सकते हो कि इकोनॉमिक इनसिक्योरिटी जो अराइज हुई है बिकॉज ऑफ द पैंडमिक, वो भी एक बड़ा फैक्टर है to spread malnutrition among womens. जो वुमेन है उनमें जो मैल न्यूट्रिशन का स्प्रेड है वो आपका इंक्रीज हुआ है। तो ये ये एक पॉइंट आप हाईलाइट कर सकते हो, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है road taken Salem greenfield highway now may now be a fait accompli after Supreme Court verdict. तो यहाँ पे एक ऑनरेबल कोर्ट जो है उनके द्वारा जो भी जजमेंट आपका दिया जाता है तो उसको कई जगहों पे आप कोट कर सकते हो। uh, जैसे अभी uh, जो मद्रास हाई कोर्ट है, मतलब जो हाई कोर्ट है, हाई कोर्ट ने कहा कि ये ये हाईवे जो हाईवे आप बना रहे हो इसके लिए जो लैंड आपको एक्वायर करना चाहिए, तो उन्होंने मना कर दिया कि it will impact agriculture, it will impact environment. और जो फिर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ को रिवर्स कर दिया, मतलब उन्होंने उसको एक प्रकार से कहा है कि ये जो प्रोजेक्ट है वो प्रोजेक्ट आगे जाएगा और लैंड एक्वायर की जा सकती है। तो ये दो डिफरेंट डिफरेंट ओपिनियंस रखे गए। हाई कोर्ट ने एनवायरनमेंट एग्रीकल्चर पर फोकस किया, सुप्रीम कोर्ट ऑनरेबल जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने उनका एक डिफरेंट प्रोस्पेक्टिव आपका है। तो अभी फिलहाल चेन्नई सा, सालेम जो हाईवे है उससे रिलेटेड है, तो ये ये आपका चेन्नई से लेकर सालेम तक का जो इलाका है यहाँ पर एक हाईवे आपका डेवलप किया जा रहा है। सो यहाँ पे कोर्ट के द्वारा अगर देखा जाए, सो जो proposed Chennai Salem greenfield highway है, Supreme Court has paved the way for completing the land acquisition process and sought to ensure that environmental clearance are obtained before uh, its uh, construction. ठीक है, देखो दो तरीके का ओपिनियन है। एक ये है कि जब आप किसी लैंड को सेलेक्ट करते हो, if you are selecting any land, किसी भी लैंड को अगर आप सेलेक्ट करते हो तो सेलेक्ट करने की वजह से किसी भी लैंड को जब आप सेलेक्ट करते हो तो आप पहले से ही ये देख लो कि इस लैंड को अगर आप यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करोगे तो इसका एनवायरमेंटल इम्पैक्ट क्या होगा। बीच से अगर आप रोड बना रहे हो, कहीं ये हैबिटेशन का फ्रेगमेंटेशन तो नहीं, किसी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को दो पार्ट में डिवाइड कर दो तो हैबिटेशन का फ्रेगमेंटेशन तो नहीं हो जाएगा, इसका इकोलॉजी पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, वहाँ के लोगों पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, ये सारी चीज़ें आपको माइंड में रखनी है, ठीक है, और उसके बाद ही आप अलाउ जो है करो, ठीक है। तो कोर्ट का, जैसे हाई कोर्ट का यही यही कहना था कि जब आप कोई भी ऐसा क्लियरेंस या प्रपोजल देते हो तो इन सब बातों को आपको ध्यान में रखना है कि एग्रीकल्चर पर क्या इंपैक्ट है, एनवायरनमेंट पे क्या इंपैक्ट है, और उसके बाद ही क्लियरेंस दिया जा सकता है, ठीक है। सो ये कोर्ट ने आपका एक मतलब पहले जो है हाई कोर्ट ने इस बात पर हाईलाइट किया गया। अब यहाँ पे जो ऑनरेबल कोर्ट है, ऑनरेबल कोर्ट ने कहा कि फिलहाल जो चेन्नई सालेम हाईवे है उसके जो लैंड एक्विजिशन प्रोसेस आपने रोक दिया था, अब आप उसको कर सकते हो। और ये भी कहा गया कि जो एनवायरनमेंट क्लियरेंस की ज़रूरत है, एक बार एक्विजिशन हो जाए उसके बाद आप एनवायरमेंटल क्लियरेंस ले सकते हो बिफोर द construction. ठीक है, उसके बाद it has also ruled that it will be premature to expect the authorities to obtain environmental approval at the stage of identifying the land link to the proposed alignment of a highway. ठीक है, सो ये भी कहा गया, मतलब ऑनरेबल अब हाई कोर्ट ने दूसरा कहा कि आप पहले से ही ये देख लो कि ये लैंड जो है इसका क्या इस पे एनवायरनमेंट, एग्रीकल्चर, इन सब पे इम्पैक्ट है। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये प्रीमेच्योर आपका होगा अगर आप ऐसा सोचते हो कि पहले से अथॉरिटीज़ क्लियरेंस ले लें आ, या पहले से ही सारी चीज़ें डिसाइड कर लें, है ना, है ना, at the stage of identifying the land, land को आइडेंटिफाई करते समय ही ये सब चीज़ें पहले से कर लें। पहले आप लैंड को आइडेंटिफाई करोगे, फिर उसको एक्वायर करने जब जाओगे उसके बाद आप सोचोगे कि हाँ इसका क्या इंपैक्ट हो सकता है। तो ये दो डिफरेंट डिफरेंट आपका ओपिनियन है। So once the land was notified for acquisition, surveyed for feasibility, they would have to apply for all the statutory clearance. So एक बार एक्विजिशन के लिए नोटिफाई कर दी गई है, फिर उसकी फिजिबिलिटी को सर्वे किया गया है, उसके बाद जो है क्लियरेंस के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। मद्रास हाई कोर्ट ने एक जो पोजीशन ली थी वो environmental protection, agriculture, preservation of rural livelihood, इन सबको ध्यान में रखा गया था। तो उसने ये जो एक्विजिशन का प्रोसेस है उस पर रोक लगा दी थी। तो यहाँ पे वहाँ पे ऑलरेडी आप देखोगे तो एक इशू भी चल रहा है स्टेट गवर्नमेंट और हाई कोर्ट के बीच में, एक इशू भी आपका लगातार कई जैसे आंध्र प्रदेश में भी देखने को आपको मिला था। तो इस तरीके के इश्यूज भी आपके चल रहे हैं। और यहाँ पे जो ओपिनियन रखा गया है, जो जजमेंट दिया गया है, वो हाई कोर्ट ने एक डिफरेंट बात कही है और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने आपकी डिफरेंट बात कही है। अब एक केस है Karnataka industrial area development board 2006 में, वहाँ पे जनरल प्रिंसिपल्स आपके हाईलाइट किए गए थे that in future before acquiring land for development the possible adverse adverse environmental impact should be properly comprehended and the acquisition done in a way that did not impair it. तो यहाँ पे देखो Karnataka industrial area development board 2006 में सर्टेन जो गाइडलाइंस या प्रिंसिपल्स रखे गए थे उसमें इस चीज़ को कहा गया था कि जब आप आ, किसी लैंड को एक्वायर करते हो डेवलपमेंट के लिए तो उसके एडवर्स इंपैक्ट क्या हो सकता है एनवायरनमेंट के ऊपर, उसको आपको ध्यान में रखना है, शुड बी प्रॉपरली कॉम्प्रहेंडेड, ये पहले से ही आपको ध्यान में रखना है। और ये इस तरीके से डेवलपमेंट करो कि किसी न किसी, जैसे चाहे डेवलपमेंट आपको ऐसे करना है कि ना रूरल लाइवलीहुड, ना एग्रीकल्चर, ना दूसरी चीज़ें इससे नेगेटिवली आपकी अफेक्ट हो, एनवायरनमेंट भी नेगेटिवली आपका इफेक्ट ना हो। सो, अभी जो ऑनरेबल कोर्ट ने दिया है, जो डिसीजन दिया है, जो अभी हमने डिस्कस किया, जिसमें पहले कहा गया कि पहले आप उसको नोटिफाई करोगे, आइडेंटिफाई करोगे, फिर उसकी फिजिबिलिटी को समझोगे और फिर कहीं जाके आप उस क्लियरेंस के लिए कहोगे। ठीक है, तो ये कहा गया कि ये जो 2006 में जो प्रिंसिपल रखे गए थे उससे कोर्ट थोड़ा सा अलग जा रहा है। और हाई कोर्ट जो है, मद्रास हाई कोर्ट है, मद्रास हाई कोर्ट ने जो जजमेंट दिया है वो इसके अकॉर्डिंग आपके दिया है, जो आ, मतलब अगर आप जो प्रिंसिपल 2006 में है तो उसके अकॉर्डिंग मद्रास हाई कोर्ट ने अपना जजमेंट दिया। तो ये डिफरेंट डिफरेंट ओपिनियन। अच्छा, एक इन्फॉर्मेशन है, आप लोग लगातार मुझसे पूछ भी रहे हैं। सो, आज स्पेशल क्लास है आपकी, एक already top 100 current affairs MCQs आपका क्लास साढ़े नौ बजे हो गई है कल, ठीक है, अभी भी आप दोबारा जाके देख सकते हो इसको। फिर आज है नाइन थर्टी पी एम को, फिर कल होगी नाइन थर्टी पी एम को। हर दिन आपकी एक घंटे की स्पेशल क्लास है। इसके अलावा जी एस सीरीज़ की सात क्लासेस हैं, एग्रीकल्चर ऑप्शनल है, आ, और और भी पूरी की पूरी जी एस सीरीज़ की सात क्लासेस आपकी आ, है। ये आ, सारे रिपोर्ट इंडिसेस, I R के काफ़ी टॉपिक्स हैं, साइंस के टॉपिक्स हैं, तो ये सारी स्पेशल क्लासेस आपके लिए फ्री है। आपको Unacademy में जाना है, मेरे प्रोफाइल में जाना है और ये कोड यूज़ करके, मतलब ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, SPLIVE करके ये अनलॉक हो जाएंगी, ठीक है। S P L I V E use करके, अगर पहले से किसी ने लॉगिन कर रखा है फिर कोई दिक्कत नहीं, बट SPLIVE ये कोड यूज़ करके आप अंदर जा सकते हो और सेशन को पूरा फ्री में देख सकते हो। सारी की सारी मेरे जो स्पेशल क्लासेस हैं उसको आप देख पाओगे। Link I will share in the group itself, आज की जो स्पेशल क्लासेस हैं। बाकी आप मेरे प्रोफाइल में जाओगे तो ये सारी क्लासेस आपको मिल जाएंगी। आज स्पेशल क्लास है नाइन थर्टी पी एम को, और फिर कल भी है, और फिर उसके बाद जी एस सीरीज़ की क्लासेस आपकी होंगी। तो आप लोग मुझे जो मैसेज कर रहे हैं लगातार, सो ये आपको ध्यान में रखना है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, जो बच्चे लाइव देख रहे हैं आप लाइक जरूर से करें, शेयर जरूर से करें, लाइक बटन प्रेस करने में ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा, ठीक है। और नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपका why quarterly growth numbers are not robust. So यहाँ पे लगातार वही इकोनॉमी से रिलेटेड डिस्कशन हम लोग करते जा रहे हैं। बहुत सारे पॉइंट्स we have discuss, ठीक है, काफ़ी सारे जो पॉइंट्स हैं वो पॉइंट्स हम लोगों ने डिस्कस किए हैं। तो अभी फ़िलहाल अगर आपको ध्यान हो तो जो क्वार्टर थ्री है उसमें जो कॉन्ट्रैक्शन है वो मात्र सेवन पॉइंट फाइव परसेंट है और फर्स्ट क्वार्टर में twenty three point nine percent था। तो हम ये सोच रहे हैं कि we are moving towards V shaped recovery. Comment section में let me know V shaped recovery क्या होती है, बहुत बार हमने लास्ट टू डेज में हमने डिस्कस भी किया। अब यहाँ पे कहा यह गया है कि पहली चीज़ तो इसमें बहुत ही जो आर्टिकल है उसमें बहुत ही थोड़ा सा टेक्निकल लिखा हुआ है कि जो डेटा कैलकुलेशन और जो मेथोडोलॉजी अपनाई जा रही है वो सही नहीं है, ठीक है, तो वो हमें जानना नहीं है। लेकिन यहाँ पे कहा गया है कि पॉइंट नाइन और टेन सजेस्ट that the जो प्रेस रिलीज है उसमें कहा गया है कि full extent of data usually use to project quarterly growth we are not available. जो डेटा क्वार्टरली ग्रोथ को uh, देखने के लिए जो डेटा अवेलेबल था वो डेटा अवेलेबल होना चाहिए था, वो डेटा अवेलेबल नहीं है। दूसरा, कुछ इसमें बहुत अच्छे कुछ आर्गुमेंट्स दिए गए हैं वो हम लोग देखते हैं। नॉन एग्रीकल्चर जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है वो इम्पैक्ट हुआ है बहुत से। इसमें कहा गया है कि डिमोनेटाइजेशन और जीएसटी इन सब का जो एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ा है तो वो भी एक बड़ा फैक्टर है अभी जो हमारी इकोनॉमिक एक रिसेशन की तरफ हम लोग जो जा रहे हैं या जो इकोनॉमिक नेगेटिव ग्रोथ की तरफ हम लोग जा रहे हैं उसके पीछे ये भी कई रीजंस हैं। अब देखो, आप जब इन पॉइंट्स को लिखते हो तो आप ये कह सकते हो एज पर मैनी इकोनॉमिस्ट ये ये फैक्टर्स हैं, तो हर एंगल को आपको लिखना है, ठीक है। सो ये भी एक ओपिनियन रखा गया है कि जो डीमोनेटाइजेशन है, डीमोनेटाइजेशन की वजह से नॉन एग्रीकल्चर अनऑर्गेनाइज सेक्टर काफ़ी अफेक्ट हुआ है, ठीक है। ये ये एक पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। इसमें इसकी वजह से क्या है कि जो डिमोनेटाइजेशन है, क्योंकि non agriculture unorganised sector cash, mainly cash की कैश उसके थ्रू आपका रन होता था। वहीं अगर आप ऑर्गेनाइज सेक्टर की बात करो तो उन्हें बैंक से लोन मिल जाता था, तो वो इतना कैश पर डिपेंडेंट कैश पर डिपेंडेंट नहीं थे। बट जो नॉन एग्रीकल्चर अनऑर्गेनाइज सेक्टर कैश पर डिपेंडेंट थे। डिमोनेटाइजेशन की वजह से जो कैश है वो आपका अफेक्ट हुआ। अब कैसा कैश अफेक्ट हुआ जिसका जिसके बारे में आपने जानकारी सरकार को नहीं दे रखी है, या इस तरीके का जो कैश है अनअकाउंटेबल जो कैश है उसको फिर आप दोबारा से दिखाना नहीं चाहोगे, क्योंकि अगर आपने उसको दिखाया तो आपको टैक्स देना पड़ेगा। इस वजह से फिर वो जो कैश क्रंच है वो देख ले, क्योंकि अगर आपकी लीग आपकी अर्न मनी है तो आप बैंक से जाके वो एक्सचेंज करवा सकते थे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, कैश शॉर्टेज ने काफ़ी ज़्यादा <clears throat> जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है उसको आप काफ़ी अफेक्ट हुआ, और इस वजह से आज भी जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है वो रिकवर नहीं कर पाया, ऑल्दो ऑर्गेनाइज सेक्टर आपका धीरे धीरे रिकवर कर रहा है। दूसरा एक पॉइंट रखा गया है related with good and service tax GST के बारे में। सो इस पर भी हाईलाइट किया गया है कि it है it has favoured the organise sector and the demand shifted from unorganised sector to the organised sector. So ये जो जीएसटी है, जीएसटी ने भी कहा, हाईलाइट किया गया कि इसने भी ऑर्गेनाइज सेक्टर को फेवर किया है, ठीक है, इसने अनऑर्गेनाइज सेक्टर को फेवर नहीं किया है, ऐसा उनका कहना है। और इस वजह से जीएसटी की वजह से भी आपका जो और अनऑर्गेनाइज सेक्टर वो आपका अफेक्ट हुआ है। दूसरा फिर कहा गया है कि जो लॉकडाउन है, इस लॉकडाउन की वजह से जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं पूरी तरीके से बंद हुई हैं, जिस वजह से ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज सेक्टर दोनों ही इससे अफेक्ट हुए हैं। ज़्यादातर जो स्मॉल और टाइनी यूनिट्स है वो जितना भी उनके पास आ, पैसा था बिकॉज ऑफ द लॉकडाउन और पहले के जो भी ये जीएसटी है और डिमोनेटाइजेशन है, तो जो थोड़ा बहुत पैसा वर्किंग कैपिटल उनके पास था वो उनके पास अब नहीं बचा है, और इस वजह से वो रिकवर भी नहीं कर पा रही हैं, जो मेनली चाहे कई स्मॉल ऑर्गेनाइज सेक्टर हो या फिर अनऑर्गेनाइज सेक्टर हो। अब क्या है, दूसरा कहा गया कि जो आप डेटा कैलकुलेट कर रहे हो वो डेटा आप पूरा ओवरऑल पिक्चर नहीं ले रहे हो, मतलब जो ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर वाले अफेक्ट हुए हैं, ऑर्गेनाइज सेक्टर वाले अफेक्ट हुए हैं, तो पूरा क्लियर पिक्चर नहीं ले रहे हो। आप कैसा पिक्चर ले रहे हो कि जो ई कॉमर्स है, तो जैसे लॉकडाउन के टाइम पे ई कॉमर्स बहुत तेज़ी से ग्रो किया है, क्योंकि लोग जो फिजिकल शॉप्स हैं, ब्रिक और मोटर्स हैं जो शॉप्स हैं आपकी, वहाँ नहीं जाते, अब ई कॉमर्स के थ्रू वो ऑर्डर चीज़ें कर रहे थे, तो ई कॉमर्स बहुत तेज़ी से आपका ग्रो किया है, ठीक है। आ, तो जो डेटा है वो डेटा इसके ग्रोथ को रिफ्लेक्ट करता है, बट ओवरऑल ग्रोथ को रिफ्लेक्ट नहीं करता है, ऐसा ऑथर का कहना है। तो employment is hit and that means demand in the economy. अब दूसरा पॉइंट ये कहा गया कि जो एम्प्लॉयमेंट है that employment has also being affected, ठीक है। जो लोगों के पास जॉब चली गई, लोगों के पास जॉब नहीं है, तो अगर जॉब नहीं है तो अर्निंग नहीं है, अर्निंग नहीं है तो आपके हाथ पे पैसा नहीं है, आपके हाथ पे पैसा नहीं है तो आप चीज़ें खरीदोगे नहीं, तो खरीदोगे नहीं तो डिमांड कम होगी, डिमांड कम होगी तो जो जो उस प्रोडक्ट और सर्विस को प्रोड्यूस कर रहा है तो वो भी उस प्रोडक्ट और सर्विस को प्रोड्यूस नहीं करेगा। तो ये सब बातें आपकी इसमें रखी गई हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट ये छोटी न्यूज़ है, Serum Institute of India Bharat Biotech emergency vaccine clearance on hold है अभी। सो ये लोग डिमांड लगातार कर रहे थे कि ठीक है जो जो भी आ, आ, मतलब जो क्लियरेंस है फेज़ थ्री ट्रायल में ये हाईलाइट किया गया कि जो इफेक्टिवनेस है वो 90 परसेंट के ऊपर है और इस वजह से उनको इमरजेंसी यूज़ के लिए इसको अलाउ करना चाहिए। तो अभी इसको होल्ड में रखा गया, हो सकता है कुछ समय में आपका ये दे दिया जाए। एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस पूरे के पूरे इशू में, ये पूरा अपडेट आपको इतना ज़रूरी नहीं है जानना। तो ये है वैक्सीन नेशनलिज्म का एक टॉपिक है, ठीक है, वैक्सीन नेशनलिज्म, और ये इसको आपको कोवैक्स से लिंक करना है। दो चार पॉइंट्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। वैक्सीन नेशनलिज्म को दूर करने में ये कोवैक्स पार्टनरशिप कैसे हेल्प करेगी, ये मैंने आपको पढ़ाया हुआ है। उसके बाद क्या है, एक और भी एक ऐसा एग्जांपल आप कोट कर सकते हो, कैबिनेट ने अप्रूव किया है पब्लिक वाईफाई नेटवर्क को कि मतलब ब्रॉडबैंड इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड की जाएंगी। और यहाँ पे कहा गया कि पब्लिक डेटा ऑफिस पीडीओएस का सेटअप किया जाएगा, ठीक है। किराना शॉप्स, पान शॉप्स, बहुत सारे ऐसे जगहों पे वाईफाई हॉटस्पॉट आपके सेट किए जहाँ पे आप जाके इजीली वाईफाई एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। दूसरा ये है कि USA Quad is a US Quad is a US anti China game, Russia का ये ऐसा कहना है। सो, अभी रशिया ने कहा कहा था कि जो है इंडिया वेस्टर्न पावर के हाथों में जा रहा है, ऐसा कुछ कमेंट किया था। वहीं इसके बाद अगर क्वाड की बात की जाए तो क्वाड भी क्वाड में ऑस्ट्रेलिया है, जापान है, इंडिया है, यूएसए है, तो क्वाड का फॉर्मेशन है इंडो पैसिफिक रीजन में चाइना के इन्फ्लुएंस को रिड्यूस करने के लिए और हम अपने मैराइन एरिया को सिक्योर कर सकें, तो क्वाड का एक बहुत बड़ा रोल है। सो, रशिया भी अब चाइना की तरफ इंक्लाइंड है क्योंकि इस क्वाड में यूएसए और वेस्टर्न फोर्सेस प्रेजेंट है और इंडिया भी प्रेजेंट है। और इंडिया को भी ज़रूरी इसलिए है क्योंकि इस मैरीटाइम एरिया में चाइना के इन्फ्लुएंस को काउंटर करने के लिए उसे दूसरे देशों की हेल्प चाहिए होगा। रशिया तो हेल्प करेगा नहीं क्योंकि उसके अलग क्योंकि उसके अलग एक एम है, ठीक है, खासतौर से मैरीन एरिया में उसका इतना इंटरेस्ट नहीं लगता है, लेकिन जो वेस्टर्न पावर है उनका ज़रूर से इंटरेस्ट है क्योंकि उनको पता है कि अगर चाइना का इन्फ्लुएंस इस मैरीटाइम एरिया में इंडियन ओशन रीजन और पैसिफिक ओशन में अगर इंक्रीज़ होता है तो उसका जो स्ट्रेटजिक इंपॉर्टेंस है वो आ, मतलब जो यूएसए है और दूसरे जो वेस्टर्न पावर्स है उनका जो इंपॉर्टेंस है वो रिड्यूस होगा और चाइना का जो एग्रेशन है वो बढ़ता जाएगा, जो कि इंटरनेशनल ट्रेड के लिए भी सही नहीं है। और इंडिया की बात की जाए तो इंडिया को अपने मैराइन एरिया का को भी सिक्योर करना है, वहाँ के रिसोर्सेज को चाहे यूज़ करना, अपने डोमिनेंस को वहाँ मेंटेन करना है, तो उसे भी दूसरे लाइक माइंडेड लाइक माइंडेड कंट्रीज़ का सहारा चाहिए। तो क्वाड एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनकर आया है जहाँ पे ऑस्ट्रेलिया है, जापान है, इंडिया है और यूएसए है, वो साथ मिलकर कार्य कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि सिर्फ इन्हीं एरियाज़ में काम करें, बहुत सारे दूसरे एरियाज़ में भी आ, मतलब आ, कार्य किया जा सकता है। तो ये किसी कंट्री के सिर्फ लिंक्ड ही या किसी कंट्री को सिर्फ काउंटर करने के लिए ही क्वाड का फॉर्मेशन नहीं किया जाए, ऐसा एक ओपिनियन दिया जाता है। आ, कोशिश ये किया जाए कि क्वाड का एक एक जो एम है वो तो ठीक है कि इंडो पैसिफिक रीजन में जो मैरीटाइम एरिया है उसको जितना हो सके सिक्योर किया जाए, ट्रेड आसानी से हो सके, चाइना के एग्रेशन को कंट्रोल करना है। लेकिन इसके बियॉन्ड भी बहुत सी चीज़ें हैं, चाहे मैराइन पॉल्यूशन है, शिप का मूवमेंट है, और भी जैसे मैराइन हीट है, जो एनवायरनमेंट इकोलॉजी के इश्यूज़ हैं उन पर भी एक कॉमन डिस्कशन किया जा सकता है, ठीक है। तो रशिया ने कहा है कि जो क्वाड है वो यूएस का एंटी चाइना गेम है, ऐसा उसका कहना है। क्वेश्चन देख लो, Change in land use pattern is not only resulting in human animal conflict but also animal animal conflict। तो ये जो मैंने आपको अभी एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बता के बारे में बताया था, उसको कंटेक्स्ट में रखकर आपको ये आंसर लिखना है। टेन मार्क्स का ये आपका आंसर आपको लिखना है। आप अपने आंसर मुझे सेंड कर सकते हो daily dose with S dot Pandey, ठीक है, और S P current affairs Telegram channel से ये आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। सो, आज के लिए इतना ही। आई रिक्वेस्ट यू ऑल के लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें, लेट्स क्रैक UPSC CSE को जरूर से सब्सक्राइब करें। Thank you everyone and let's crack it.